कोविट के इंफेक्शन के बाद एक बहुत बड़ी समस्या है कमजोरी जिनको भी करोना हुआ है उसमें लगबग 80% ऐसे मरी जहें जो की आज भी जिनको कमजोरी महसूस होती है आज हम बताएंगे आपको इसी समस्या से बहार आने की कुछ होमयोपति तबाएं आज हम बात करेंगे कोवेड यानि करोना के इंफेक्शन के बाद आई वीक्नेस पर कमजोरी पर एक रिसर्च स्टेडी सातियों अभी हुई थी जिसमें 80,000 लोग या अमरीका में हुई थी उसमें 80,000 लोगों को जिनको करोना हुआ था उनकी केस को स्कैन करा गया था पूरे केस को लिख के उसको पूरे पैरमिटर को मॉनिटर करा गया था और उसमें से माना गया कि जो वह 80,000 लोग थे वहाँ एक चिंता कब इसे हो जाता है जब आदमी अपना regular work नहीं कर पाता, काम नहीं कर पाता और उसको परिशानी उठानी पड़ती है आज हम बताएंगे साथियों करोना के बाद आए fatigue को ठीक करने की कुछ कारगर homeopathic दवाएं दवाएं साथियों कारगर हैं लेकिन आप से मैं निवेदन करूँगा कोई भी दवा भी न कुसर जी किसक से पुछे मत लीजेगा तो चलते हैं साथियों सफर पे जिस पे आपको बताते हैं करोना के बाद आए कमजोरी को दूर करने की कुछ homeopathic दवाएं पहली स्थिती साथियों आती है mental stress जब आपको कोविड होता है तो आपकी दिमाग में तनाव आता है और जब दिमाग में तनाव आता है तो आप परिशान होते हैं तो अगर किसी को COVID हुआ है और उसके बाद उनके दिमाग में तनाव आ रहा है तो उसको दूर करने के हुमियोपैथी में बहुत अच्छी दवा है कैली फॉस आप कैली फॉस 6X पावर में चार टेबलेट सुभा चार साम ले सकते हैं यहां आपको मेंटली स्ट्रॉंग करेगी और आपके करोना के अशर को खत्म करेगी एक इस्तिती आती है सातियो किसी को COVID हुआ हो उसके बाद उनको मसल्स में बहुत वीक्नेस लग रही हो तो अगर मसल्स में बहुत वीक्नेस ला रही है मांस पेशो में बहुत वीक्नेस लारी है और COVID मरीज को हुआ है तो इसको ठीक करने के और दाकत वापस लाने की बहुत अच्छी दवाए सेक्रम लेक्टिनम सेक्रम लेक्टिनम 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार ऐसा मरीज ले सकता है इसको COVID के बाद मसल विकने साई है यहाँ दवाय से मरीज को लाप देगी एक इस्थिती आती है साथियों किसी को करोना हुआ हो COVID का इंफेक्शन हुआ हो उसके बाद उसको बहुत एंजाइटी रहती हो बेचैनी रहती हो उसको उससे बहुत कमजोरी महसूस होती हो तो अगर यहाँ स्थिती ओ साथियों तो इससे स्थिती को ठीक करने के हो में पहती है आर्षनिक अलबम आप आर्षनिक अलबम 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बाद दे सकते हैं इस दबह से आपके कमजोरी दूर होगी आपके एंजाइटी खतम होगी और करोना का जो एक काली चाया आपके उपर सही होने के बाद भी पड़ी है वहाँ खतम हो जाएगी एकिस्ति आती ही साथियों, कोबिएट में परिवार में किसी ने अपनों को खो दिया और उसके बाद उनके बहुत बीखने सारी है जो अगर दुख हो, कोई दुख और डिप्रेशन हो और उसके बाद बीखने सारी हो एक इस्थिति आती है साथ कि जब से COVID हुआ है उसके बाद से dullness, dizziness, drowsiness और weakness बनी रहती है तो अगर यहाँ इस्थिति हो कि कुरोना होने के बाद से report negative होने के बाद भी उठने का चलने का काम करने का मन नहीं करता है dullness, dizziness, drowsiness, weakness बनी रहती है तो इस्थिति को ठीक करने की होनों पहती है बहुत अच्छी दवा है जलसीमियं सेमी परवाईनम आप जलसीमियं 30 पावर में 2-2 बूर दिन में 3 पाल ले सकते हैं यहां दवा आपकी समस्या को खतम करेगी, आपको टाकर देगी और करोना की काली चाया को आपसे दूर करेगी एक इस्थिति आती है साथियों जब से किसी को गोविड हुआ है और report negative आ गई तब भी उनमें एक गफलत मस्तिश में रहती है वेक्ति रहता है कोई decision नहीं ले पाता है इस तरह का उसका दिमाग हो गया है तो अगर यह स्थितियों साथियों तो इस्थिति को ठीक करने के हुमें उपरती है बहुत अच्छी दवा है इससे आपकी जो decision making power खतम हो गई है वहाँ वापस आ जाएगी और आप निर्ने लेंगे फैसले करेंगे और जीवर में आगे भी पढ़ेंगे तो चाइना बहुत अच्छी दवा है जहां पर decision making power आपकी लेस हो गई हो यह साथियों को दवाएं थी COVID में आपको जो है weakness आई है फटीग आया उसके लिए दवाएं साथियों निश्चित रूप से कारगर है लेकिन कोई भी दवा भी नकुशल्ची के सक्से पूछे मत लीजेगा मन में कोई query हो तो WhatsApp करिएगा हमारे WhatsApp नमबर पर प्रयास करेंगे आपकी बात का उवची जवाब दे सके हैं इविदन करेंगे साथियों यदि वीडियों आपको अच्छा लगा हो तो वीडियों को लाइक करें शेयर करें अपने चैनल को सब्स्ट्राइब करें और बेल करेंगे साहते हैंrico, मैंगे करें यदियों करेंगे साहते हैं कि करते गिछ से अजय के गड़ымlt SI अंत dewते हैं सब्सक्राइब घझा है अंत